नमस्ते, मैं सीमा सोरेन, आप सभी मुझे आरती स्नेहा नाम से जानते हैं। मैं एक स्टूडेंट हूँ। Pratilipi में धारावाहिक लेखन मैं इवेंट में मुझे तीसरा रैंक मिला है। Pratilipi ने मुझसे एक इंटरव्यू के लिए संपर्क किया और कुछ सवाल पूछे। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश करती हूँ। पहला सवाल, आप इस प्रतियोगिता को जीतकर कैसा अनुभव कर रहे हैं? तो सच कहूँ तो इस प्रतियोगिता को जीतकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। पहले तो मैंने इस परिणाम को देखा नहीं था और जब इस परिणाम को देखा तो मैं खुशी से उछल पड़ी थी। और इस सफलता का श्रेय मैं अपने पेरेंट्स, Pratilipi टीम और Pratilipi परिवार को देना चाहती हूँ। दूसरा सवाल, आपकी कहानी का नाम क्या था और इस कहानी को लिखने की प्रेरणा कैसे मिली? मेरी कहानी का नाम मोगरे के फूल था और इस कहानी को लिखने की प्रेरणा इस सोच से मिली कि कभी-कभी ज़िंदगी में ऐसा होता है कि हम किसी शख्स को ठुकरा देते हैं, पर वह शख्स हमारी बिखरी ज़िंदगी को संवार भी सकता है। इस स्टोरी में इमोशंस से लेकर फिजिकल फिजिकल दिखने और हर तरह के इमोशंस की बात की गई है। इसका प्लॉट मोगरे के फूल के इर्द गिर्द भी घूमता है और इसलिए इसका नाम मोगरे के फूल है। तीसरा सवाल, आप Pratilipi में कब से जुड़े हैं और कैसे जुड़े? मैं Pratilipi में 2020 से जुड़ी हूँ और मुझे याद है जब लॉकडाउन में मैं पढ़ने के लिए कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ढूंढ रही थी और गूगल प्ले स्टोर पर मेरी नज़र Pratilipi पर पड़ी, मैंने इसे डाउनलोड कर लिया और कब Pratilipi के स्टोरीज पर मैं डूबते चली गई मुझे नहीं पता। चौथा सवाल, आपके लिए Pratilipi का क्या अर्थ है और Pratilipi पर लिखने का अनुभव क्या है? मेरे लिए Pratilipi का अर्थ है एक ऐसी जगह जहाँ हमें सुकून का एहसास होता है, चाहे पढ़ने की बात हो, लिखने की बात हो या दूसरों के विचारों को जानने की। मेरे लिए Pratilipi का अनुभव काफ़ी अच्छा रहा। मुझे याद है वह दिन जब पहली बार स्टोरी पब्लिश की थी और उस पर ज़्यादा रीडर्स तो नहीं थे, पर हाँ, जब धीरे धीरे मुझे पहचान मिली, टॉप फिफ्टी में आना लेखन मैराथन में या फिर मेरी पहली नॉवल गुमनाम इश्क का लोगों को पसंद आ जाना। मुझे याद है गुमनाम इश्क ही वह स्टोरी थी जो मेरी ज़िंदगी में टर्निंग पॉइंट बनी है। Pratilipi धारावाहिक मार्च के अंतर्गत जब मुझे प्रथम रैंक मिला था तब भी मुझे बहुत खुशी हुई थी और आज जब तीसरा रैंक पाकर आपके समक्ष आने का मौका मिला तब भी बहुत खुश हूँ। मुझे हर तरह की समीक्षाओं का सामना करना पड़ा, जैसा कि हर लेखक को करना पड़ता है, सकारात्मक और नकारात्मक। सकारात्मक समीक्षाओं से जहाँ मुझे आगे बढ़ने की प्रेरणा मिली, तो वही नकारात्मक समीक्षाओं से यह बात पता चली कि मेरी गलती कहाँ है और मैंने स्टोरी में अगर कोई गलती हो रही थी तो उसे सुधारने में अपना हाथ दिया है। मुझे यह भी याद है कि Pratilipi हर किसी के ज़िंदगी में जि, जिसके अंदर भी प्रतिभाएँ लिखने की छिपी हो, उसे बाहर निकालने में एक महत्वपूर्ण रोल निभा रहा है। आखिरी सवाल, आप Pratilipi में किस प्रकार की प्रतियोगिताएँ देखना चाहते हैं और या आपके और उभर, और यह ऐप आपके और उभरते लेखकों के लिए कितना महत्वपूर्ण है? मैं Pratilipi में इस प्रकार की प्रतियोगिता देखना चाहती हूँ जो हमारे अंदर से हमारे लेखनी की प्रतिभाओं को निखारने में और मदद करे, चाहे वो कविता प्रतियोगिता हो या कोई सीरीज़ प्रतियोगिता या डायरी लेखन। इसके साथ साथ Pratilipi से जो हमें प्रोत्साहन मिलता है वह भी काबिल तारीफ़ है। Pratilipi समय समय पर सर्टिफिकेट्स भी कुरियर करती है और जो इस बात का प्रमाण देती है कि हमारी भी कुछ पहचान है। यह मेरे और उभरते लेखकों के लिए ऐप महत्वपूर्ण है क्योंकि कई बार हमारी प्रतिभाएँ छुपी रह जाती हैं और इस ऐप ने इस प्रतिभा को एक मंच दिया है। मुझे नहीं पता कि मैं लेखक कभी बनती, कभी कुछ लिखती या नहीं, पर हाँ, इस ऐप की वजह से मैं लिखने लगी। मुझे याद है मेरे दोस्तों ने भी, दोस्तों को भी जब एक कहानी का लिंक शेयर किया था तो उन्हें भी काफ़ी पसंद आए थे और उन्होंने कहा था कि तुम लिखती भी हो और हमें पता तक नहीं था। पर हाँ, उस उस स्टोरी को मैंने उसी वक्त लिखा था और उन्हें पसंद आई, ये काफ़ी बड़ी बात थी। मुझे Pratilipi में समीक्षाओं, रीडर्स के साथ साथी लेखकों का भी काफ़ी सहयोग मिला है। मैं उन्हें धन्यवाद कहती हूँ, Pratilipi टीम को धन्यवाद कहती हूँ और इसी के साथ मैं आरती स्नेहा आप सबको शुक्रिया कहती हूँ।